कि घरेलू उपाय में आप सभी का हार्दिक सागत है आज जो आपके लिए टॉपिक लेकर आये हूं वह है धन्ते रश आज मैं आपको धन्तेरस से जुड़ी ऐसे कुछ खास बाते बताऊंगा जिनने जानकर आपको बहुत ही आश्चर होगा और आपको धन्तेरस के बारे में बहुत ही जानकारिया प्राप्त होंगी अगर आप यह जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को अंते तक देखते रहे धन्तेरस धन्तरी त्रयोदसी या धन्त्रयोदसी दिवाली से पहले मनाया जाता है इसका बहुत ही महत है दिवाली के समय में इस दिन आरोगी के देवता धन्तरी मनुष्य के अधिपती यम वास्तविक धन संपदा की अधिश्चात्री देवी लच्छमी तथा वैभव के स्वामी कुवेर की पूजा की जाती है इस दिवहार को मनाय जाने के पीछे मानिता है कि लच्छमी के अवाहन के पहले आरोगी की प्राप्ति और यम को प्रसन्य करने के लिए कर्मों का शुद्धी करण अक्टन्त आवश्चक है कुवेर भी आशुरी प्रवृत्ति का हरण करने वाले देव है धन्वंतरी और मालच्मी का अवतरण समुद्र मंतरण से हुआ था दोनों ही कलश लेकर अवतरित हुए थे इसके साथ ही मालच्मी का वाहन एरावत हाथी भी समुद्र मंतरण द्वारा अवतरित हुआ था श्री सूक्त में लच्चमी के सरूपों का विवरण इस प्रकार मिलता है धनम अगनी धनम वायू धनम सूर्यो धनम वासू अर्थात प्रकृती ही लच्चमी है और प्रकृती की रच्चा करके मनुष्य स्वयंग के लिए ही नहीं अपितू नेस्वार्थ होकर पूरे समाज के लिए लच्चमी का स्रिजन कर रखता है स्री शूक्त में आगे यह भी लिखा गया है कि ना क्रोधो नद मात्सर्यम ना लोभो ना अशुभामती अथात स्ताथपरिया है कि जहां क्रोध और किसी के पति द्वेश की भावना होगी वहां मन की शुबता में कमी आएगी जिससे वास्तविक लच्चमी की प्राप्ती में बाधा उत्पन नहोगी यानि किसी भी प्रकार की मानसिक व्रकृतियां लक्ष्मी की प्राप्तिक में बाधा है आश्चर मानसिक और शारेक स्वास्त संबंदी उपाएं अपनाना ही धंतेरस का प्रयोजन है शी सुक्त में वर्डन है कि लच्मी जी भय और शोक्त से मुक्ति दिलाती है तथा धंधान और अनिसुविधाओं से युक्त करके मनुश्य को निरोगी काया और लंबी आयू देती है अताथ धंतेरस पर लच्मी जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए तो आशा करता हूँ आपको भी धंतेरस के बारे में यह महफ़पूर बाते जानकर बहुत ही अच्छा लगा हो और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो देखकर धंतेरस के बारे में कुछ भी अगर जानकारी प्राप्त होई हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले अगर आप वीडियो को शेयर करते हैं तो यह वीडियो आपके दोस्तों या आपके परिवार जनुक को भी मिलेगी और उन्हें भी देखकर कुछ न कुछ जानकारी प्राप्त होगी अगर आपके मन में धंतेरस से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल या सुझाव आता हो झाया है अगर अभी हुआ प्रापने को दोस्तों आपके परिवाjutर प्रापने कि लही आता हैं तो जात जुड़ा हैं यह वाल जा अभी को जाता है वे आता है जेखके हुआ धराय कि WHY जाता